Dear student, we have to discuss about Swedish preschool education for sustainability. हम बात कर रहे हैं इंटीग्रेशन की, एसडीजी गोल्स, उनकी अलाइनमेंट टीचर ट्रेनिंग के साथ, टीचर्स ट्रेनिंग की अलाइनमेंट बच्चों के साथ और बच्चों के लर्निंग के साथ और लर्निंग के बाद उनकी प्रैक्टिस के साथ। और इस वक्त जो हमने स्वीडन ने जो मुख्तलिफ एक्शन लिए और उनको किस तरह उसने इसको एड्रेस किया, हम जो उसकी एक्टिविटीज़ हैं उनको हम बात कर रहे हैं। ओवरऑल तो एक बात तो बड़ी क्लियर है कि जब टारगेट एक था तो दुनिया में जितने भी प्रोसेस हुए हैं उनमें आपको माइनर सी चेंजेस नज़र आएंगी। जब मंजिल एक है तो किसी ने कोई रास्ता अख्तियार किया, किसी ने कोई रास्ता अख्तियार किया, कोई एग्रीडेशन के ज़रिए गया, किसी ने एग्रीडेशन नहीं की, किसी ने वहीं टीचर्स को ट्रेन किया, किसी ने जो लोग पहले मौजूद थे उनको ट्रेन किया। उनमें कोई माइनर डिफरेंस है, कोई ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। लेकिन बहरहाल क्योंकि हर मुल्क की अपनी एक स्ट्रेटजीज थी, उस स्ट्रेटजीज़ के अंदर जो हम इन्वॉल्व बात करते हैं तो यहाँ पे सिर्फ टीचर का इन्फ्लुएंस हमें नज़र नहीं आता, बल्कि पेरेंट्स का इन्फ्लुएंस भी नज़र आता है। तीनों बातें लर्न करने में उन्होंने चाहे इन्वायरमेंटल के बारे में लर्न किया और उसको प्रैक्टिस किया, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ ऑब्जेक्टिव लर्न करना तो था नहीं, क्योंकि ये तो कॉम्पिटेंसीज हैं और कॉम्पिटेंसीज में बच्चों ने प्रैक्टिस करना है। चाहे वो सोशल की बात करते हैं या इकोनॉमिक की बात करते हैं, तीनों सस्टेनेबिलिटी के अंदर जो है टीचर का इन्फ्लुएंस भी था और पेरेंट्स का इन्फ्लुएंस भी था। और इसके अंदर जब इसको स्टडी किया गया तो इनके अंदर एक positive relationship between the children's learning about the sustainability and their active participation in the sustainability related discussions and the practices with the teachers and the parents.
तो हमें उसके अंदर एक पॉजिटिव रिलेशनशिप आता है। रिसर्च के हवाले से बात हो रही है और रिसर्च की स्टडीज़ है तो उसके हवाले से ये इंटरलिंक नज़र आते हैं। इंटरलिंक इस लिहाज से नज़र आते हैं कि वालदैन ने अपना रोल प्ले किया, टीचर्स ने अपना रोल प्ले किया, बच्चे को अवेयरनेस दी, उसको प्रैक्टिस करवाई और जब वो प्रैक्टिस किया तो वो हैबिचुअल हो गया, यानी उसकी हैबिट डेवलप हो गई। उसके अंदर जब उसकी हैबिट डेवलप हो गई तो उसको एक ग्लोबल पैराडाइम में अंदर देखा गया कि जो ग्लोबल टारगेट्स बनाए गए हैं, जो फैसिलिटेट करते हैं, जो तमाम मुल्कों को लेके चलते हैं, उसमें जो स्वीडन ने अपना रोल प्ले किया और स्वीडन ने जो एविडेंस फ्राहम की पॉलिसी मेकिंग से लेकर आउटपुट तक, यानी पहले नंबर पर उसकी पॉलिसी मेकर्स ने उसकी पॉलिसीज़ बनाई, उस पॉलिसीज़ को टीचर्स ट्रेनिंग में इन्वॉल्व किया गया, टीचर्स पेरेंट कोऑर्डिनेशन की गई, उसके अंदर जो बच्चा था उसकी जो कॉम्पिटेंसीज डेवलप करनी थी उनको डेवलप किया गया था कि किस तरीके से सोशल सस्टेनेबिलिटी को जो है वो एक्सप्लोर कर सकता है। यहाँ पे आकर ये बुनियादी तौर पर इंटीग्रेशन है, और इंटीग्रेशन किसके लिए है? डेली टीचिंग जो प्री स्कूल के अंदर होती है उसके अंदर वालदैन का किरदार भी है, बच्चे का रोल भी है, टीचर का रोल भी है, टीचर ने जो पहले से पढ़ा है उसका रोल भी है, उसने उसको किस तरीके से इनकलकेट करना है, उस स्टडी के अंदर किस अंदाज में उसको आउटपुट को लेके आना है, उसका रोल भी है। तो ये तमाम चीज़ों को जब इंटीग्रेट किया गया और इंटीग्रेट करने के बाद जब इसको देखा गया कि इन तमाम की इंटीग्रेशन से जो आउटपुट है वो एक्टिव सिटीज़न की है, और वो एक्टिव सिटीज़न कौन सा है? वो बच्चा है जिसने ये तमाम चीज़ें जिसके अंदर ये चेंज आ रही है और वो चेंज एक आउटपुट बनेगी सोसाइटी की तरफ, क्योंकि आज का बच्चा जो है वो कल का सोसाइटी का मेंबर है।